आज हमने एकदम क्रिस्पी, क्रंची, चटपटा टेस्ट वाली पनीर पॉपकॉन बनाई है यह बहुत ही टेस्टी बनती है आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाना पसंद करेंगे तो रेसिपी की सुरुवात करने से पहले वीडियो आपको पसंद आये तो इसे लाइक करें, सेयर करें और मेरी चनल को सब्सक्राइब करना ना भूले बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियो की नौटिफिकेसन आपको मिलती रहे तो रेसिपी की सुरुवात करते हैं और बनाते हैं पनीर पॉपकॉन पनीर पॉपकॉन बनाने के लिए 200 ग्राम पनीर लिया है इसे हम छोटा-छोटा क्यूब आकार में कट कर लेते हैं इस तरह से छोटा-छोटा चौकर पीस कर लेते हैं एक चौथाई कप मेंदा है ये तीन टेबल स्पून मेंदा है तीन टेबल स्पून कॉन फ्लोर एक चौथाई कप आधी टीस्पून ओनियन पावडर आधी टीस्पून गार्लिक पावडर एक टीस्पून काली मिर्च पावडर डाल रहे हैं एक टी स्पून नमक एक टी स्पून कस्मेरी लाल मिर्च पाउडर एक टी स्पून ड्राइ पार्सले डाल रही हूँ इसके बदले में आप एक टेबल स्पून बारिक चौप हरा धनिया डाल सकते हैं मसाला अच्छे से मिक्स कर लेना है पनीर का क्यूब हमने अंदर डाल दिया है स्पेचुला से इसे इस तरह से कोट कर लेते हैं पनीर थोड़ा पानी वाला रहता है गिला होता है तो यह अच्छे से उपर कोट हो जाएगा इस तरह से पनीर का क्यूब निकाल लेंगे मेंदा और कॉण फ्लोर जितना उपर कोट हुआ है उतना ही बाकी का हमें अंदर ही बाउल में रहने देना है पनीर का पीज सब निकाल दिया है इसमें से इसे के अंदर हम दो टेबल स्पून कॉण फ्लोर डालेंगे दो टेबल स्पून मेंदा दो टेबल स्पून दही आधी टीस्पून नमक एक टीस्पून सोया सोस इसे मिक्स कर लेते हैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बेटर बना लेते हैं बेटर मैंने बना लिया है मेडियम घाड़ा बेटर बनाना है इसमें मैंने एक चौथाई कप और देड़ टेबल स्पून पानी डाल के बेटर बनाया है दहीं आप घाड़ा या पतला ले रहे हैं उस हिसाब से पानी डाल के बेटर बनाना है मैंने यहाँ पे एकदम घाड़ा दे लिया था एक बावल में मैंने ड्राइ ब्रेट क्रम्स ले लिया है पनीर का क्यूब को बेटर में डालेंगे एक एक क्यूब को इस तरह से डीप करके ब्रेट क्रम में डाल देंगे और इसे हम दूसरे हाथ से इस तरह से उपर ब्रेट क्रम डालके इसे कोट कर लेंगे इस थारा से अच्छे से कोट कर लेती है सबी पनीर को इस तरह से Standard bread crumbe से कोट कर लेना है हुआ इसे हम साइ्ड में रखते जाएंगे और दुसरा पनीर का क्यूप बेटर में deep करके इसके अंदर डालके कोट कर लेती है है अगर बेटर थोड़ा घाड़ा लगता है तो इसमें आधी टेबल स्पून जितना पानी मिला लेंगे तो ये जल्दी से कोट हो जाएगा मिडियम पतला बेटर बन गया है अब पनीर के क्यूब एक एक बेटर में से निकालके इस तरह से ब्रेट क्रम में डालके दूसरे हाथ से इस तरह से भी कोट कर सकते है एक हाथ से बेटर में से पनीर का क्यूब निकालना है और दूसरे हाथ से इस तरह से ब्रेट क्रम से कोट क कर लेना है और बहुत ही जल्दी काम होता है इस तरह से इस तरह से मैं ready कर लेती हूं सबी पनीर के क्यूप को breadcrumb से coat कर दिया है इस तरह से इसे निकाल लेते हैं क्योंकि नीचे breadcrumb से इस तरह से कर लेंगे तो अच्छे से breadcrumb उपर चिपक जाएगा पॉपक२र को ready कर लिया है अभी इसके उपर डालने के लिए एक masala mix कर लेते हैं एक टीज़्पून पाउडर चीनी, एक टीज़्पून नमक, आधी टीज़्पून काले मिर्च पाउडर, आधी टीज़्पून ओनियन पाउडर, आधी टीज़्पून गार्लिक पाउडर, एक टीज़्पून कस्मेरी लाल मिर्च पाउडर, एक टीज़्पून चाट मसाल तेल गरम करने के लिए रख दिया है और ये गरम हो गया है तेल अच्छा गरम हो जाना चाहिए बाद में पोपकॉन को अंदर डालना है इसे हम मेडियम तो हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेते हैं दिमी आज पे इसे फ्राई नहीं करना है देकर पनिर हाड हो जाता है उलट पलट करके गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक हम इसे फ्राई कर लेते हैं इक गोल्डन ब्राउन हो गया है यह उपर डालना है, इस तरह से मसाले को अच्छे से कोट कर लेना है उपर डालके, गरम गरम में मसाला उपर डालेंगे, तो यह अच्छे से उपर चिपक जाएगा, एकदम टेस्टी और चेटपटी पनीर पॉपकॉन रेडी है, इसे मैंने स्वीट और स्पाइसी टॉमेटो एक नए वीडियो के साथ